नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ चंदन पटेल और देखिए आज मैं बात करने जा रहा हूँ कुछ पाँच स्टॉक पे जो कि हाई डिविडेंड देने वाले हैं और बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। इस स्टॉक को अगर आप लेते हैं तो आपको बैठे बैठे एक, जैसे हम बोलते हैं ना मंथली सैलरी, वह उस टाइप की एक आएगी। आप देखिए अभी जो रेट चल रहा है वेदांता का वो लगभग दो सौ छप्पन रुपये अस्सी पैसे के आसपास चल रहा है। तो ये अभी गिरावट में है। जब तक इस स्टॉक में गिरावट हो रही है तब तक आप गिरावट होने दें। जब तेज़ी बनेगी इस स्टॉक में तो आप यहाँ पे बाइंग करिएगा। देखिए अगर हम इस स्टॉक की अगर हम हाई की बात करें तो चार सौ चालीस रुपये का है और अगर हम लो की बात करें तो लगभग दो सौ छः रुपये का है। और देखिए ये लगभग सत्रह परसेंट के आसपास ये डिविडेंड दे रहा है, बहुत ही ज़बरदस्त है। यहाँ पे रिटर्न थोड़ा बहुत देख लीजिए। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो देखिए ये 2021 में वेदांता ने 2021 में यहाँ पे देखिए कितनी बार डिविडेंड दिया है, ये लगभग तीन बार डिविडेंड दे चुकी है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे देख लीजिए कब कब इसने डिविडेंड दिया था। पहले तो दिया था 9 मार्च 2022 में, फिर 6 मई 2022 में, फिर 26 जुलाई 2022 में। देखिए 9 मार्च का जो है वो लगभग तेरह रुपये के आसपास दिया था, 6 मई का जो है वो लगभग इकतीस रुपये पचास पैसे और 26 जुलाई को जो उसने दिया था उन्नीस रुपये पचास पैसे। तो देखिए अभी ये तीन तो इसने दे दिया है, शायद एक और आएगा, वो आएगा फाइनल डिविडेंड, ठीक है ना। देखिए इसने तो चौंसठ रुपये लगभग लगभग चौंसठ रुपये इसने तो डिविडेंड अभी तक दे चुका है, ठीक है ना। अभी और भी आने की संभावना है और बहुत ही ज़बरदस्त ये कंपनी है। अगर हम इस स्टॉक की बात करें तो आप यहाँ पे देखिए, भले से आप यहाँ पे चार्ट आपको थोड़ा देखने को ऐसा मिल रहा है, लेकिन आपको ये जो सपोर्ट का लेवल है लगभग इसी के ही आसपास है। देखिए हो सकता हो फर्स्ट सपोर्ट यहाँ पे ले सके, या तो दो सौ चालीस रुपये के आसपास ये स्टॉक जा सकता है सपोर्ट लेने के लिए, ठीक है ना। चलिए जो नेक्स्ट स्टॉक है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए जो दूसरी कंपनी है उस स्टॉक का नाम है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे आप देखिए एक सौ छत्तीस रुपये बावन वीक हाई है और बावन वीक जो लो है पैंसठ रुपये का है। यहाँ पे आप देख लीजिए कितने शेयर होल्डर्स हैं और लगभग लगभग यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो 12.27 परसेंट का यहाँ पे डिविडेंड इसने दिया है, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और आप यहाँ पे अगर देखेंगे 2022 में तो इसने दो बार डिविडेंड दे चुकी है लगभग साढ़े छः रुपये की। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये बोनस दिया है इसने लगभग 2.1 का। अगर आपके पास दो शेयर थे तो आपके पास हो गए टोटल तीन शेयर, ठीक है ना। और ये अभी लगभग चल रहा है पैंसठ रुपये अस्सी पैसे के आसपास। तो आपको देखिए इस स्टॉक में भी बहुत ही बढ़िया एक लेबल मिल रहा है। आप यहाँ पे देखिए पूरा एकदम डाउन है और जो लेबल है वो मैं आपको बता देता हूँ मंथली चार्ट के हिसाब से। आपको देखिए जो आपको लेबल मिलने वाला है वो लगभग साठ रुपये से लेके छप्पन रुपये तक का ये सपोर्ट का लेबल मिल सकता है। बहुत ही ज़बरदस्त लेबल है क्योंकि ये लेबल तोड़ दिया इसने। तो आपका जो नेक्स्ट लेवल बनता है वो लगभग छप्पन रुपये के आसपास बनता है। साठ रुपये से लेके छप्पन रुपये के आसपास ये स्टॉक आ सकता है। तो आपको यहाँ भी बाइंग अगर करोगे तो आपको बहुत ही बढ़िया एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक है ना। तो ये हो गया। और नेक्स्ट स्टॉक देखिए जो तीसरे नंबर पे स्टॉक है उस स्टॉक का नाम है आर ई सी। यहाँ पे देखिए ये लगभग 11 से 12 परसेंट के आसपास ये डिविडेंड दे रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बावन वीक हाई बावन वीक लो, ठीक है। और यहाँ पे अगर बात करें तो ये लगभग 2022 में इसने दो बार डिविडेंड दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक छः रुपये का डिविडेंड दिया है, एक चार रुपये अस्सी पैसे का। और यहाँ पे अगर आपके पास तीन शेयर थे तो वो हो गए थे चार शेयर, ठीक है ना, क्योंकि इसने बोनस दिया था। और इस स्टॉक का जो अभी भाव है वो लगभग नाइन्टी फाइव रुपये सत्तर पैसे है। और अगर हम चार्ट के हिसाब से अगर बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस स्टॉक का चार्ट, देखिए किस तरीके से ये स्टॉक बिहेवियर कर रहा है और भी नीचे आने की ये कोशिश कर सकता है। अगर हम यहाँ पे वीकली चार्ट लगाएं तो आप वीकली चार्ट में देखिए इस स्टॉक का जो सपोर्ट लेवल है वो लगभग नब्बे रुपये से लेके पचासी रुपये तक ये स्टॉक आ सकता है। तो आपके नज़र में ये होना चाहिए, अगर ये मिलता है आपको पचासी रुपये के आसपास तो आप थोड़ा बहुत बाइंग ज़रूर कर लें। देखिए जो नेक्स्ट स्टॉक है उस स्टॉक का नाम है स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, और इस स्टॉक की अगर हम बावन बिग हाई की, की बात करें तो एक सौ इकतीस रुपये, बावन बिग लो तिरसठ रुपये, और यहाँ पे लगभग आप देख पा रहे होंगे इलेवन परसेंट के करीब यहाँ पे आ, मतलब 11 से 12 परसेंट के आसपास ये स्टॉक डिविडेंड दे रहा है। लगभग वन ईयर में 33 परसेंट डाउन है। और आप यहाँ पे अगर देख पा रहे होंगे तो ये स्टॉक ने 2022 में दो रुपये पच्चीस पैसे, फिर दो रुपये पचास पैसे, लगभग चार रुपये पचहत्तर पैसे के आसपास ये डिविडेंड दे दी है, ठीक है ना। तो एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपके हाथ में। और ये स्टॉक अभी लगभग 73.75 के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये स्टॉक करेक्शन में है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस खाली वेट करना है सही वक्त का। आपको वेट करना है सही वक्त का। आप देखते जाइए, ये स्टॉक अगर यहाँ से करेक्शन हो रहा है तो लगभग ये अड़सठ रुपये के आसपास जाके रुक सकता है, या अड़सठ से चौंसठ रुपये के आसपास ये आ सकता है, ठीक है ना। तो अगर ये इस लेवल पर आए तो आपको यहाँ पे बाइंग करनी है। और वहाँ पे देखिए उसके बाद अगर ये नेक्स्ट लेवल अगर आपको मिलता है तो लगभग 55 तक ये स्टॉक गिर के जा सकता है। तो आपके हाथ में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, आप बस खाली वेट करते रहिए, वेट करते रहिए। जब आपको लगेगा कि एक अच्छा मौका है तो आप यहाँ पे माल ज़रूर उठाइए, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट स्टॉक और लास्ट स्टॉक, स्टॉक का नाम है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। इसका जो बाउंड बिग हाई आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ तिरसठ रुपये, सॉरी एक सौ तिरपन रुपये, और बाउंड बिग लो नाइन्टी सेवन का है। लगभग चार से साढ़े चार लाख शेयर होल्डर्स हैं। और यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो 11.27% की यहाँ पे होल्डिंग, मतलब जो डिविडेंड है वो देखने को मिल रहा है, इतना डिविडेंड आपको देती है। और यहाँ पे अगर हम बात करें जो रिटर्न है लगभग 26% माइनस में है। और यहाँ पे आपको डिविडेंड देखने को मिल रहा है कि 2022 में इसने अभी तक तीन बार डिविडेंड दे, दे चुकी है ये कंपनी। आप यहाँ पे देखिए ये लगभग 2022 में पहले छः, छः रुपये दी थी, फिर उसके बाद एक रुपये पच्चीस पैसे, फिर उसके बाद यहाँ पे सितंबर, एक सितंबर को लगभग दो रुपये पच्चीस पैसे। तो आप यहाँ पे ये जोड़े छः रुपये, सात रुपये, आठ, नौ, साढ़े नौ रुपये का डिविडेंड ये दे चुकी है कंपनी, ठीक है ना। तो बहुत ही बढ़िया है। देखिए ये लगभग एक सौ पाँच रुपये के आसपास चल रहा है और, और ये स्टॉक करेक्शन में चल रहा है बहुत ज़ोरदार। तो आप वेट करिए। देखिए मैंने वन डे का चार्ट लगाया, अगर मैं वीकली चार्ट लगाता हूँ तो आप देखिए कि स्टॉक अभी गिरने की और कोशिश करेगा। लगभग जो सपोर्ट बनेगा वो लगभग लगभग नाइन्टी सिक्स से नाइन्टी एट रुपये के आसपास बनेगा और और भी ये स्टॉक करेक्शन हो सकता है। जो लेवल नेक्स्ट लेवल आपको देखने को मिल रहा है वो लगभग लगभग पचासी अस्सी रुपये से लेके पचासी रुपये तक ये स्टॉक करेक्शन हो सकता है, ठीक है ना। तो आप देखते जाइए, जब आपके हाथ में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो तो आप यहाँ पे बाइंग कर दीजिए। देखिए जो पांच स्टॉक है वो मैं आपको बता देता हूँ फिर से। नंबर वन क्वालिटी है जिसका नाम है वेदांता, फिर उसके बाद आईओसी, आरईसी, सेल, पीएफसी। ये स्टॉक में आप रख देंगे तो आपको एक सैलरी का काम करेगा, कुछ नहीं करना है, सैलरी आती रहेगी डिविडेंड के जरिए, ठीक है ना। Okay, thank you friend.